क्या ये सच है? IPL की एक टीम ने अपने पैसो के दम पे लीग के एक मैच में पांच फॉरेंड प्लेयर्स खिलाए थे? क्या है पूरी सच्चारी? जानते हैं इस वीडियो में हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल क्रिकेट मन्थन में जैसा कि आप जानते हैं आजकल फ्रेंचाइजी बेस क्रिकेट लगबग हर देश में खेली जाती है जिसमें मुख्यता, इंडियन प्रेमेर लीग, बिग्बेश लीग, केरिबियन प्रेमेर लीग और PSL जैसी लीग शामिल है सभी प्रमुक लीगों की बात करें تو सभी में नियम लगबग एक जैसे है जिसमें एक नियम ये भी है कि किसी भी टीम में चार से जादा विदेशी खिलाडी एक साथ नहीं खेल सकते हैं लेकिन लेकिन ये बात बिलकुल सच है कि IPL की एक टीम ने एक मैच में पाँच विदेशी खिलाडीों को एक साथ खिलाया था अब आप पैसो की बात सुनकर सोच रहे होंगे कि वो टीम मुंबई इंडियन्स ही होगी तो आपको पता दें कि हाँ वो टीम मुंबई इंडियन्स ही है हलकि कारण पैसा बिलकुल भी नहीं था जी हाँ दोस्तों ये वाक्या है 2011 चैंपियंस लीग T20 का जिसके तीसरे मैच में मुंबई इंडियन्स ने चैंपियंस उपर किंग्स के खिलाब खेले गए मैच में कुल पांच विदेशी खिलाडियों को प्लेइंग 11 में जगा दी थी जिसका कारण ये था कि उस मैच से पहले मुंबई इंडियन्स के कई डोमेस्टिक खिलाडी चोट के चलते टीम सेलेक्शन के लिए उपलब्ध ही नहीं थे इसलिए उस एक मैच में मुंबई इंडियन्स को पाँच विदेशी खिलाडियों को मैच में खिलाने के लिए छूट दी गई थी वो पाँच वोरेंग खिलाडी थे डेवी जेकप्स, एंड्रू, साइमन्स, एडन ब्लिजार्ड, कायरन पॉलार्ड और लसित मलेंगा क्या आप ये फैक जानते थे कामेंट में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आगे क्रिकिट से जुड़ी इसी तरह के इंटरस्टिंग फैक जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें धन्यवाद, जैहन